रोहतास में आपसी रंजिश में चाचा भतीजा की हत्या कर दी गई। दोहरी हत्या से इलाके में सनसनी फैल गई है। हत्या के पीछे की वजह आपसी रंजिश बताई जा रही है। घटना नगर थाना क्षेत्र के लश्करीगंज के पास की है। पुलिस ने मौके पर पहुंचकर शवों को कब्जे में ले लिया है और आरोपियों की खोजबीन में जुट गई है। घटना के बाद इलाके में काफी तनाव है। पुलिस लगातार वहां कैंप कर रही है।
मामला सर धन हिस्सा जबरदस्ती घर में घुस के मांगत रह सल कहत सल धन हिस्सा दे ना तो गोली मार दे। तो आज अइला सब सेट करके श्री राम श्री राम दुबे, माधव दुबे, जितेंद्र दुबे, पिंटू दुबे, देवंती देवंती देवी ओकर माई ओमे दयानंद दुबे बैठल रहल। पापा कहल हम तार धन हिस्सा हम नहीं।
एक तरफा प्यार में युवती को अपनी जान गंवानी पड़ी। मामला बिहार शरीफ का है, जहां युवक ने एक तरफा प्यार के सनक में युवती की हत्या कर दी और शव रेलवे स्टेशन के पास फेंक दिया। हत्या की सूचना मिलते ही युवती के परिजनों में कोहराम मच गया। परिजनों ने बताया कि आरोपी युवक लगातार लड़कों को परेशान कर रहा था और जान से मारने की धमकी दे रहा था। पुलिस ने मामला दर्ज कर लिया है और आरोपी की खोजबीन फिलहाल की जा रही है।
लोगों ने खोजना स्टार्ट किया तो वो मिली नहीं तो उसके बाद सुबह बिहार बिहार शरीफ रेलवे स्टेशन के थाना से फ़ोन आया कि आपके बच्चे का शव यहाँ है। तो हम लोग वहाँ पहुँचे तो हम लोग को तो पहले यकीन नहीं हुआ, जब वहाँ गए तो देखा गया ऐसे।
तो क्या एक तरफा प्यार में मतलब घटना को अंजाम दिया क्या?
अभी तक।
वहीं नालंदा पुलिस ने दीपक हत्याकांड के फरार आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है। गिरफ्तार आरोपी के पास से पुलिस ने हत्या में शामिल चीजों को बरामद किया है। आरोपी लहेरी थाना क्षेत्र के मथुरिया का रहने वाला है। आपको बता दें कि बीते 6 जनवरी को अपराधियों ने सोहसराय के रहने वाले दीपक की बेरहमी से हत्या कर दी थी, जिसके बाद पुलिस अपराधियों को पकड़ने के लिए लगातार छापेमारी कर रही थी।
छह जनवरी को दीपनगर थाना अंतर्गत मगढ़ा चंडी स्थान से एक ट्रंक में एक शव बरामद हुआ था, जिसकी पहचान सोसराय के दीपक कुमार नामक व्यक्ति के रूप में हुई थी। उसमें एफआईआर दर्ज हुई थी। दो अभियुक्त के विरुद्ध पुलिस के द्वारा इसमें त्वरित अनुसंधान प्रारंभ किया गया।
तो वहीं छपरा में रिश्ते को कलंकित करने की घटना सामने आई है, जहां मामी ने महज ढाई साल के भांजे की टांगी से मारकर निर्मम हत्या कर दी। इतना ही नहीं, मामी ने भांजे की हत्या कर शव को टेबल के नीचे छुपा दिया। काफी खोजबीन के बाद घर वालों ने शव को पाया तो वहीं सूचना पर पहुंची पुलिस ने शव को कब्जे में लेते हुए आरोपी महिला को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है और घटना दाऊदपुर चट्टी की है।
पानी लेवे जात लोग। मामी से पूछा मामी की कहाँ है थी बाबू? तो मामी पूछे बोलती कि नहीं बाबू तो आले नहीं है घर में। सब क्यों गया घर में, सबको देखा, बड़ा बाबू भी गया देखने के लिए। अब बड़ा बाबू को देखा सब कोई नहीं है में। हम जाते थे वो आगे पड़ जाती सामने, तो मैं भसुर हूँ, जाने में नहीं जाने देती घर में। जब मन में कहा हुआ दस ग्यारह बजे करीब में बोला नहीं जाने दो हमको, देख रहे हैं घर में। तब हम गए उस तो देखा कटून से तोप दिया था आराम से, और ऊपर चादरा है ना।